अग्वेटा हम जो डिसक्स कर रहे थे वह कर रहे थे क्लासिफिकेशन आफ अर्बन सेटलमेंट जबकि हमने एक पोर्शन है वो पढ़ चुके हैं इस चीज़ के बारे में और अर्बन जो चेटलमेंट है वो स्टार्टिंग की थी उसकी एक वीडियो है वो मैं करा चुका हू जिसका लिंक आपको नेचे डिस्क्रिप्शन बोक्स के अंदर दिया गया है आप आसानी से वहाँ उस लिंक पर क्लिक करके आप हमारी जो वीडियो है उसको देख सकते हैं और पहला जो साइज ऑफ पोपुलेशन था या पोपुलेशन जो साइज का जो पहला जो फैक्टर करा रहे थे classification के उन्दर हमने एक जो पार्ट हो करा चुका हो मैं पॉपलेशन साइज दूसरा जो पार्ट है वह जो दूसरा जो आता है कि जो disaster के जो classify करता है और एकलार को अनो मिक्स बेस जो एकनोमिक्स बेस के अधार पर भी कुछ जो country है वो डिवाइड करती है ठीक ना कुछ एक जो country है वो आपने आपको या फिर जो अर्वन जो सेटलमेंट होती है उनको डिवाइड करने का एक रूल है उनका वह है कुण सा एकोनोबिक्स बेस जैसे एक्जैम्पल की में बात कर Eight इसी दे इनडिया के अंदर मोर देन सेवंटी करेंट किसी भी रिजन के अंदर वहां कि जो फाप्लेशन है' वह 75 परशेंट मोर देन 95 परशेंट जो पॉपोलीशन है वों अंग्य abroad रही in non agriculture कि म्लब वो एक्टिविटी को छोड़कर जो एक्टिविटी है उसको छोड़कर किसी अन्यकारियों में वहां की जन्षंग क्या है वो अंगेज रही तो उसरी जन को बोला जाता है urban settlement हमने population के बार में भी पढ़ा था इंडिया में, इंडिया के अंदर जो population का जो criteria है, वो 5,000 होना चीए, और density यह आप मुझे comment करके बताएंगे कि density है, वो कितनी कि आउशकता है वो पढ़ती है बेटा यहाँ पे more than 75% population जा अंगेज रहे in non agriculture activity is called urban settlement in India, ठीक ना in Italy, Italy की मैं बात करूँ बेटा दूसरा एक्जामपल है Italy की, जैसे हमने इंडिया के अंदर बढ़ा a settlement is called an urban more than 50% more than 50% population अंगेज रहे in non agriculture इटली के अंदर क्या है 50% जो population more than 50% जो population है वो अंगेज रहे in non agriculture activity, ठीकिन जो productivity है उसके अंदर अंगेज रहे और non agriculture के अंदर ज्यादा अंगेज रहे कहने का मतलब है कि agriculture है वो नहीं करे और non agriculture activity के अंदर ज्यादा सम्मिलित हो, तो उसको बोला जाता है बेटा क्या urban settlement in Italy, इटली के अंदर urban settlement वो होती है जिसमें 50% से अधिक जो लोग है वो non agriculture activity के अंदर अंगेज हो अगला जो आता है वो आता है administrative decision या खाले आपके administrative जो है option वो दे रखा बेटा यह third है और last है इसके बाद हम अगला जो topic है हो start करेंगे urban settlement और आल्सो डिफाइन ठीक नहीं डिफाइन अकोर्डिंग दा या डेफिनेटिड अकोर्डिंग टू दा वे ओफ इट्स एड्मिनेस्टेटिड ठीक नहीं कई देशों के अंदर administrative के अधार पर भी urban urban settlement है वो डिवाइड की गई है ठीक नहीं किसको administrative कोड आधार मानके कुछ देशों के अंदर जो urban settlement है वो डिवाइड के गई है जैसे एक्जांपल के मैं बात करूं तो इसके अंदर आता है इंडिया एक सबसे अच्छा example है इंडिया इंडिया के अंदर urban settlement वो होगी ठीक ना अगन settlement वो होगी जिसके पास तीन चीज़े हो मुंशिपल्टी जो मुंशिपल्टी है वो है contentment board और notified area counseling ठीक ना यह तीन चीज़े हो इंडिया के पास उसके पास a settlement of any size population उसके पास चाहिए population वो कितनी भी हो वो matter नहीं करती पर उसके पास यह तीन चीज़े हैं मुंशिपल्टी है contentment board है notified area counseling है यह तीनों चीज़े हैं तो वह area क्या बोला जाएगा urban region बोला जाएगा या urban area वो बोला जाएगा इंडिया के अंदर अब Latin America के अंदर क्या आते हैं जो Latin America के जो country है कुछ एक जो country है जैसे मैं बात करूँ यहां पर बराजील कुझ यह बटा ब्राजील है और बॉलीविया है। बराजील और जो बॉलीविया है इसके अंदर क्या है के एनमीन स्टेटिव सेंटर कोई भी जो administrative center है उसी को चाहिए उसकी population कितनी भी हो जो administrative जहां कारिया होते हैं उस छेत्र को या उस region को जो बोला जाता वो बोला जाता urban region ठीक ना वो matter नहीं करता कि वहाँ पर population हो वो कितनी हो ठीक ना any administrative center is considered urban settlement या urban area तो यहाँ पर आपको याद रखना urban center is considered as urban settlement not matter of population कोई matter नहीं होता population का तो यह थी हमारी classification classification का जो topic है वो हमारा complete हो चुका है बेटा और आने वाली जो वीडियो होंगी उसके अंदर हम discuss करेंगे आगे भी इनके work इनके जो function है उनके बारे में discuss करेंगे आप लोगों के साथ तो आपको वीडियो अच्छे लगी तो like करना share करना और चैनल को subscribe जरूर करना ऐसी वीडियो देखने के लिए thank you